हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक नई भर्ती की जो कि आई है चंडीगढ़ के अंदर। जैसा कि आप देख पा रहे हैं थंबनेल से 10वीं पास कैंडिडेट्स के लिए ये भर्ती आई है और सैलरी भी इसके अंदर काफ़ी अच्छी सैलरी मिलने वाली है। स्टार्टिंग सैलरी आपको 19,900 इसमें मिलेगी और जो कि हर साल इंक्रीमेंटल बेसिस पर बढ़ती जाएगी। तो जॉब बहुत अच्छी है, लेकिन पदों की संख्या की अगर हम बात करें तो नाममात्र पद हैं, बहुत कम संख्या में पद हैं। फिर भी मैंने सोचा कि चलो वीडियो बना ही देते हैं, कहीं ना कहीं किसी कैंडिडेट की तो जॉब एटलीस्ट लग सकती है और किसी को तो बेनिफिट हो ही सकता है। तो आज के इस वीडियो में डिटेल में आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ इस भर्ती प्रक्रिया के बारे में कि किस पोस्ट पर आई है और क्या क्वालिफिकेशन डिटेल में मांगी गई है, कैसे अप्लाई करना है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस जानकारी को जानने के लिए तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल के कंटेंट को ज़रूर विजिट करें क्योंकि ये आपके लिए बेनिफिशियल रहने वाला है। तो आइए ज़्यादा समय ना लेते हुए करते हैं आज का वीडियो शुरू। ये देखिए, ये इस भर्ती का ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है। इसमें आप देख सकते हैं जो विभाग है या जो डिपार्टमेंट है वो आप देखेंगे पीसीडीए के नाम से इसको जाना जाता है, principal controller of controller of defence accounts, ठीक है। सेक्टर 9 पंच चंडीगढ़ के अंदर ये विभाग जो है इसका ऑफिस है। तो वहाँ पर ये वैकेंसीज निकली हुई हैं। तो वैकेंसी का नाम अगर आप देखेंगे तो स्टाफ की जो कार को ड्राइव करने के लिए इनको एक ड्राइवर की वैकेंसी है जो कि ग्रुप सी के अंदर आती है। सैलरी 19,900 से 63,200 जिसकी सैलरी इसमें मिलने वाली है। तो जो भी स्टाफ होगा इस विभाग का, उनकी जो कार की ड्राइविंग होती है, ऑफिशियल ड्राइविंग, उसके लिए इनको रिक्रूटमेंट ये की जा रही है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पद बिल्कुल नाम मात्र हैं, तो केवल एक वैकेंसी यहाँ पे निकली हुई है। अब इस एक वैकेंसी के लिए जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है वो मांगी गई है कि टेंथ पास आपका होना चाहिए, मैट्रिक या फिर इक्विवेलेंट होना चाहिए। लेकिन साथ में क्या है कि लाइट मोटर व्हीकल का ये फोर व्हीलर्स का जो है ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। थोड़ा बहुत मोटर मैकेनिज्म का आपको ज्ञान होना चाहिए या नॉलेज होनी चाहिए। और अगर आपको 3 साल का एक्सपीरियंस है ड्राइविंग के अंदर तो और भी अच्छी बात है, एक्सपीरियंस भी यहाँ पे मांगा गया है 3 साल का। एज लिमिट आप देख सकते हैं 18 से 25 साल है। कोई भी age relax age relaxation as per existing rules, यानी कि जो अदर कैटेगरीज हैं एस सी एस टी, उनको थोड़ी बहुत एज रिलैक्सेशन यहाँ पे मिल जाएगी। आपकी जो एज की गणना है वो होगी 30 जून 2021, इसकी जो है क्रूशियल डेट है, यानी कि इस डेट पर आपकी उम्र 25 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और 18 साल से कम नहीं होनी चाहिए। तो ये क्वालिफिकेशन है, सैलरी है, एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। तो उसके बाद अगर हम बात करें कि इसमें जो आपका सिलेक्शन प्रोसीजर कैसे रहेगा, वो है इसमें एक रिटन एग्ज़ाम होगा 80 मार्क्स का, एक प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा स्किल टेस्ट या ड्राइविंग टेस्ट 20 मार्क्स का। तो बेस्ड ऑन that आपका जो है सिलेक्शन इसके अंदर करवाया जाएगा। जो कैंडिडेट्स इस एग्ज़ाम को क्लियर करते हैं या मेरिट लिस्ट में आते हैं तो उन कैंडिडेट्स को फर्दर प्रैक्टिकल एग्ज़ाम के लिए बुलाया जाएगा, यानी कि जो ड्राइविंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा उसमें थोड़ा बहुत आपसे मोटर मैकेनिज्म के बारे में भी पूछा जा सकता है। तो बेस्ड ऑन that जो कैंडिडेट्स इस एग्ज़ाम को क्लियर करेंगे तो उनकी जॉब इसमें लगने वाली है। अप्लाई कैसे करना है इसका application form मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, सबसे लास्ट में इस एडवर्टाइजमेंट के ये इसका application form है। इस application form को आपको भरना है, रिसेंट पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ इसमें अटैच करना है, ठीक है। सारी डिटेल्स जो जो मांगी गई हैं, ड्राइविंग लाइसेंस नंबर है, इशू डेट कब तक वैलिड रहने वाला है, तो ये सारी चीज़ें आपको इसको भरनी है। और इस application form को फिर आपको कहाँ पे भेजना है वो यहाँ पे एड्रेस दिया गया है, ये मैं एड्रेस भी आपको दिखा देता हूँ। जो चंडीगढ़ में इनका जो ऑफिस एड्रेस है वहाँ पे आपको भेजना है, सेक्टर 9 में। कब तक भेजना है, इसकी जो लास्ट डेट है 30 जून 2021, इसकी जो है लास्ट डेट रहने वाली है। और इसमें जो application form को एक एनवेलप के अंदर आपको प्रॉपरली सील करके वहाँ पे लिखना है to the P C D A W C bracket में sector nine A Chandigarh one six double zero zero nine through ordinary post, ठीक है। सिर्फ साधारण डाक से इसको आपको भेजना है या फिर बाई हैंड आपको इसको जमा करवा सकते हैं। अगर आप इसकी रजिस्ट्री करवा देते हैं या स्पीड पोस्ट करवा देते हैं तो आपका application form वहाँ पे एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। और जो एनवेलप होगा उसके ऊपर साफ-साफ आपको लिखना है application for the post of staff car driver ordinary grade. तो ये अगर बात करें तो सर्टिफिकेट्स की, तो ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स को सेंड करने की ज़रूरत नहीं है, वो सिर्फ आपको at the time of verification of documents आपको वो सर्टिफिकेट्स जो है वो प्रोड्यूस करने होंगे या दिखाने होंगे। तो ये बेसिक डिटेल्स है इस भर्ती प्रक्रिया के बारे में। अगर फिर भी आपका कोई बात समझ नहीं आई है, कोई चीज़ समझ नहीं आई है, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। I will try to answer it definitely. तो आज के इस वीडियो में इतना ही। हाँ, एक और इम्पोर्टेंट बात है कि इसका application form का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, साथ में इस भर्ती का लिंक भी आपको मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप इसको download कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। एक ऐसे ही नए वीडियो नए कंटेंट के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद, जय भारत।